नमस्कार, टर्निंग पॉइंट में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ साइमा। क्या बारह फरवरी को bihar में Nitish Kumar की सरकार गिर जाएगी? क्या bihar में बारह फरवरी के बाद राष्ट्रपति शासन लागू हो जाएगा? ये सवाल उस वक्त सियासी गलियारों में घूमने लगे जब कांग्रेस विधायक ने बड़ा बयान दिया, जिसके बाद से ही bihar की सियासत को लेकर एक बार फिर से सियासी बाजार काफी ज्यादा गर्म हो गया है और कहा जा रहा है कि क्या वाकई बारह फरवरी को bihar में फिर से बड़ा उलटफेर देखने को मिलेगा? क्या bihar में फिर से तख्ता पलट होगा? तो क्या कुछ है पूरा मामला और कैसे bihar के सियासत में एक बार फिर से भूचाल आ गया है, सब कुछ आपको पॉइंट टू पॉइंट बताते हैं। Bihar में फिर से होगा तख्ता पलट, कांग्रेस विधायक के बयान से बवाल। क्या bihar में लगेगा राष्ट्रपति शासन? क्या बीजेपी ने bihar में कर दी गलती? Bihar में एक बार फिर से सियासी उठापटक तेज हो गई है, जिसके बाद अब ऐसी सुनामी आने की कयास लगाए जा रहे हैं जिसके बारे में शायद ही किसी ने सोचा भी होगा। एक तरफ तो bihar में Nitish Kumar ने अपनी कुर्सी बचा ली है एनडीए के साथ जाकर, लेकिन ऐसे में कांग्रेस विधायक के एक बड़े बयान की वजह से bihar में बवाल बढ़ने के आसार साफ तौर पर नजर आ रहे हैं। तो क्या कहा है कांग्रेस विधायक ने और कैसे bihar में पलटने वाली है बाजी, चलिए आपको बताते हैं। दरअसल bihar की एनडीए सरकार का बारह फरवरी को विधानसभा में Floor Test होना है, जिसमें बहुमत साबित करना है। ऐसे में विपक्ष की तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि खेला होगा। इसको लेकर कांग्रेस विधायक Vijay Shankar Dubey ने कहा है कि कुछ भी हो सकता है, हम लोग विपक्ष के लोग एक हैं। एनडीए की हुकूमत जो विश्वास मत हासिल करना चाहती है वो नहीं कर पाएगी और Nitish Kumar की सरकार गिर जाएगी। कांग्रेस टूटने वाली नहीं, कांग्रेस के विधायक बिल्कुल अटूट हैं। विधायक की संख्या बल का खेल है, हमारे नेताओं के संपर्क में लोग हैं और हमारा प्रयास भी है जब हमारे पार्टी के लोगों से बात करके कंफ्यूजन फैला करके तोड़ने की कोशिश कर सकते हैं तो कांग्रेस और दूसरे लोग क्यों नहीं कर सकते। पूरी संभावना है कि एनडीए सरकार गिर जाएगी। दरअसल आपको बता दें कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar दो दिन के दिल्ली दौरे के बाद आठ फरवरी को दोबारा से पटना लौट गए। पटना एयरपोर्ट से बाहर निकलने के दौरान ही Nitish Kumar ने कहा कि सरकार में सब कुछ ठीक है, बहुत अच्छे माहौल में सभी से बातचीत हुई है। इस दौरान बारह फरवरी को होने वाले Floor Test को लेकर भी काफी संतुष्ट नजर आए Nitish Kumar.
सीएम Nitish Kumar ने कहा कि प्रधानमंत्री से मुलाकात हुई और पार्टी के लोगों से भी मिले हैं। पहले मैं इधर ही था, बीच में इधर उधर हो गया, अब मैं हमेशा इधर ही रहूंगा, कहीं नहीं जाऊंगा। bihar के विकास के लिए दो हज़ार पाँच से मैं काम कर रहा हूं, तब से लेकर अभी तक काम हो रहा है। Nitish Kumar से जब विशेष राज्य के दर्जे को लेकर पूछा गया तो उन्होंने कहा कि चिंता मत कीजिए, सब बातचीत हो गई है। इतना ही नहीं, बारह फरवरी को विधानसभा में होने वाले Floor Test को लेकर भी उन्होंने अपनी हामी भरते हुए कहा कि सब हो जाएगा। इस दौरान सीएम Nitish Kumar के साथ मौजूद पूर्व मंत्री संजय झा ने कहा कि सब नंबर का खेल है, नंबर हमारे पास है। इतना ही नहीं, bihar की राजनीति पर संशय के बादल भी मंडराने लगे हैं और इस संशय का आलम यहां तक पहुंच गया है कि लगभग दल अपने अपने विधायकों को ही शक की नजरों से देख रहे हैं। हालत ये हो गई है कि bihar की राजनीति पर पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव का वो बयान काफी ज्यादा हावी हो गया, जिसमें उन्होंने कहा था कि खेला तो होगा। bihar के विधायकों की चर्चा दिल्ली से तेलंगाना तक हो रही है। हर पार्टी अपने अपने हिसाब से विधायकों को एकजुट रखने की कोशिशों में लगी हुई है। bihar विधानसभा अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी के तेवर से सत्ता दल की बौखलाहट भी बढ़ गई है। ऐसा नहीं है कि अविश्वास प्रस्ताव झेलने वाले अवध बिहारी चौधरी कोई पहले विधानसभा अध्यक्ष हैं। इसके पहले विधानसभा अध्यक्ष शिवचंद्र झा, विदेश्वरी वर्मा और दो हज़ार बाईस में बीजेपी के विजय सिन्हा पर भी अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था, पर अवध बिहारी चौधरी इन मामलों में उन सब विधानसभा अध्यक्ष से अलग हैं। अवध बिहारी चौधरी पहले विधानसभा अध्यक्ष होंगे जो अपने ऊपर लाए गए अविश्वास प्रस्ताव का सामना करेंगे। पत्रकारों से बातचीत करते हुए bihar विधानसभा अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी ने साफ तौर पर कह दिया है कि मैं इस्तीफा नहीं दूंगा, अविश्वास प्रस्ताव का सदन में सामना करूंगा। शेष विधानसभा अध्यक्ष ने अविश्वास प्रस्ताव का सामना करने से पहले ही इस्तीफा दे दिया था और अवध बिहारी इसी मामले में अलग हैं। दरअसल अवध बिहारी चौधरी की तरफ से उठाए गए इस कदम के बाद सत्ता दल में भी विधायकों के टूटने का खौफ कायम कर दिया है। अवध बिहारी चौधरी के इस स्टेप के बाद ही राजद के वरीय विधायक भाई वीरेंद्र ने भी अपने बयान से सत्ता दल के रणनीतिकारों की धड़कनें बढ़ा दी हैं। भाई वीरेंद्र ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा है कि खेला तो बाईस फरवरी को होगा। सीएम Nitish Kumar भी डर गए हैं, इसलिए भागे भागे पीएम नरेंद्र मोदी से मिलने गए और उनसे कह रहे हैं कि अब हम आपके साथ रहेंगे। दरअसल जदयू के विधायकों में Nitish Kumar के प्रति काफी नाराजगी है। इसकी वजह यह है कि Nitish Kumar ब्यूरोक्रेट्स को प्राथमिकता देते हैं, चारों तरफ अधिकारी हावी हैं। विधायक जनता का प्रतिनिधि होता है पर जनता को कोई काम नहीं कर रहा, इसलिए ज्यादा मत बुलवाइए। बारह फरवरी को खेला देखिए और शाम को मिलिए।
जदयू के मंत्री श्रवण कुमार ने ये कहकर सबको चौंका डाला कि जदयू विधायकों के पास फोन आ रहे हैं, विधायकों को प्रलोभन दिया जा रहा है। साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि विधानसभा अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी सदस्यता नहीं जाने देंगे, लेकिन जदयू के विधायक मजबूती से उनके प्रलोभन को ठुकरा रहे हैं। इनका मुख्यमंत्री Nitish Kumar के नेतृत्व में पूरा विश्वास है। जदयू के विधायक कहीं नहीं जाएंगे और एनडीए की सरकार को और ज्यादा मजबूत करेंगे। मुख्यमंत्री Nitish Kumar की अगर माने तो एनडीए की सरकार पूर्ण बहुमत में है। एनडीए के पास सरकार बनाए रखने के मैजिक नंबर से ज्यादा विधायकों का साथ भी है। ऐसे में एनडीए की सरकार अपनी गति से आगे बढ़ेगी और अगर उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के दावे में दम होगा तो अविश्वास प्रस्ताव गिर भी सकता है। ये तभी संभव होगा जब सत्ता पक्ष के विधायक अविश्वास प्रस्ताव के खिलाफ क्रॉस वोटिंग करें या फिर सरकार बनाने के मैजिक को ध्वस्त करते हुए सत्ता पक्ष के विधायक सदन की कार्रवाई से खुद को अलग रखें, यानी सदन से ही अनुपस्थित हो जाए। वहीं दूसरी तरफ bihar के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने भी एक बयान से सियासी घमासान काफी ज्यादा तेज कर दिया। भारतीय जनता पार्टी ने जदयू अध्यक्ष Nitish Kumar को मुख्यमंत्री के रूप में स्वीकार करके राज्य में अपनी सरकार बनाने का संकल्प नहीं छोड़ा। इस बयान से सियासी घमासान तेज हो गया। भाजपा की bihar इकाई के अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने कहा है कि यहाँ पार्टी कार्यकर्ताओं और वरिष्ठ नेताओं से खचाखच भरे एक सभागार में ये बयान दिया। ये हमारे लिए एक कठिन फैसला था। राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर इसकी खूब चर्चा हुई और आखिरकार bihar में जंगल राज लाने वाले राष्ट्रीय जनता दल राजद को सत्ता से बाहर करने का फैसला लिया गया। श्यामा प्रसाद मुखर्जी द्वारा पहली बार अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के खिलाफ आवाज उठाए जाने के बाद पीढ़ियां गुजर गईं। जब नरेंद्र मोदी ने पूर्ण बहुमत हासिल किया तो इसे अनुच्छेद तीन सौ सत्तर इतिहास के कूड़ेदान में फेंक दिया गया। इतना ही नहीं, सम्राट चौधरी ने आगे कहा कि सालों तक विरोधियों ने मंदिर वहीं बनाएंगे हमारे नारे का ये कहकर मजाक उड़ाया कि तारीख नहीं बताएंगे। उप मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि राज्य में भाजपा शराब माफिया, भू माफिया और रेत खनन माफिया के खिलाफ कार्रवाई सुनिश्चित करेगी। कुल मिलाकर bihar के उप मुख्यमंत्री और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने साफ कर दिया है कि bihar में एनडीए की सरकार जरूर है, लेकिन हमारा संकल्प भाजपा की सरकार बनाने का है। bihar भाजपा की तरफ से आयोजित धन्यवाद सम्मान सह संकल्प सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने आगे कहा कि bihar में एनडीए सरकार बनने की पृष्ठभूमि की चर्चा करते हुए कि bihar की सत्ता से जंगल राज की प्रेरणा को हटाने के लिए भाजपा ने ये प्रस्ताव स्वीकार किया। इस मौके पर मौजूद कार्यकर्ताओं ने अपनी जगह पर खड़े होकर एक मिनट तक ताली बजाकर पूर्व उप प्रधानमंत्री लाल कृष्ण आडवाणी और जननायक कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न दिए जाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी धन्यवाद दिया।
इस कार्यक्रम में bihar सरकार में उप मुख्यमंत्री बने सम्राट चौधरी, विजय कुमार सिन्हा और मंत्री बने प्रेम कुमार को भी सम्मानित किया गया और दो हज़ार चौबीस में bihar की सभी चालीस की चालीस लोकसभा जीतने का भी संकल्प लिया गया। चौधरी ने कहा कि भाजपा मंडल का भी समर्थन करती है, कमंडल का भी समर्थन करती है। अगर आज हम सरकार में शामिल हैं तो उसका क्रेडिट कार्यकर्ताओं को ही जाता है। भाजपा गठबंधन जरूर करती है लेकिन बदलती नहीं है और गठबंधन धर्म का पालन भी करती है। भाजपा को कमिटमेंट वाली पार्टी बताते हुए उन्होंने आगे कहा कि भाजपा अपना संकल्प पूरा करती है। एन डी ए सरकार का कमिटमेंट नौकरी देने का भी है, लेकिन आज इसका क्रेडिट दूसरे लोग लेने में लगे हुए हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने राजद के नेता लालू प्रसाद यादव पर कटाक्ष करते हुए कहा कि अगर वो रोजगार का फॉर्मूला ही बताना चाहते हैं तो ये फॉर्मूला प्रदेश की जनता को बता दें कि डेढ़ साल का बच्चा अरबपति कैसे बन सकता है। इससे किसी को रोजगार की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो वहीं दूसरी तरफ bihar में भारतीय जनता पार्टी ने Nitish Kumar को साथ लेकर बड़ी भूल कर दी है, इस तरह की भी चर्चाएं होने लगी हैं। कम से कम इंडिया टुडे सी वोटर के सर्वे के मुताबिक तो यही साफ तौर पर नजर आ रहा है। दरअसल bihar में दस दिन पहले ही बनी एन डी ए सरकार को आगामी लोकसभा चुनाव में झटका मिलते हुए नजर आ रहा है। इसका दावा सर्वे में किया गया है। हालांकि ये झटका बड़ा नहीं कहा जा सकता है, पर अगर उम्मीद फायदे की हो और नुकसान हो जाए तो इसे बड़ा झटका जरूर कहेंगे। Bihar की राज्य भाजपा इकाई शुरू से ही Nitish Kumar को साथ लाने का विरोध करती रही है, पर मुमकिन है कि बीजेपी को अपने लोकल इकाई से ज्यादा अपने इंटरनल सर्वे पर भरोसा था, इस वजह से उन्होंने Nitish Kumar के साथ जाने का प्लान बनाया। और अब ये देखना होगा कि क्या बीजेपी ने जो फैसला लिया है उसकी वजह से उन्हें कोई खामियाजा लोकसभा चुनाव में भुगतना पड़ेगा या फिर इसका डबल फायदा होगा। आपका क्या मानना है हमें कमेंट करके जरूर बताइए। टर्निंग पॉइंट में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए capital TV के साथ। नमस्कार।